रेमंड से मिला इस कंपनी को दो सौ इक्यासी रुपए करोड़ का ऑर्डर, शेयर खरीदने की लूट दो सौ उन्नीस रुपए पर आया भाव stock order. Capacite infra projects limited के शेयरों में आज पाँच परसेंट से अधिक की बढ़ोतरी हुई। कंपनी शेयर आज दो सौ उन्नीस दशमलव पाँच शून्य रुपए पर बंद हुए। शेयरों में यह तेजी जब कंपनी ने कहा कि उसे ठाणे में प्रोजेक्ट कोडनेम एक्स सेक्शन के लिए रेमंड से दो सौ इक्यासी करोड़ रुपए का दोबारा ऑर्डर मिला है। कंपनी का मार्केट कैप बढ़कर एक हजार छह सौ चौदह दशमलव पाँच सात करोड़ रुपए हो गया। Capacite Infraprojects का बीटा एक दशमलव छह है, जो एक वर्ष में उच्च अस्थिरता का संकेत देता है। कंपनी के शेयरों के हाल। तकनीकी के संदर्भ में Capacite Infraprojects स्टॉक का रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स आरएसआई अड़तालीस दशमलव तीन पर है, जो दर्शाता है कि यह न तो ओवरबॉट और न ही ओवरसोल्ड जोन में कारोबार कर रहा है। Capacite Infraprojects के शेयर 20 दिन, 100 दिन, 150 दिन, 200 दिन से अधिक लेकिन 5 दिन और 10 दिन के मूविंग औसत से कम पर कारोबार कर रहे हैं। कंपनी ने क्या कहा? Capacite Infraprojects के मैनेजिंग डायरेक्टर राहुल कात्याल ने कहा, हमें यह घोषणा करते हुए खुशी हो रही है कि रेमंड लिमिटेड रियल्टी डिवीजन ने ठाणे में अपने प्रोजेक्ट कोडनेम एक्सेप्शन के लिए कैपेसाइट में एक बार फिर से अपना विश्वास मजबूत किया है। हम स्थायी रिश्तों को बढ़ावा देना भी जारी रखेंगे मौजूदा ग्राहकों के साथ अधिक बार बार ऑर्डर उत्पन्न करने के लिए। मौजूदा वित्तीय वर्ष के लिए ऑर्डर प्रवाह हमारी मौजूदा ऑर्डर बुक के साथ हमें आने वाली तिमाहियों में अच्छी वृद्धि देने का विश्वास दिलाता है। जून तिमाही के नतीजे। Capacite Infraprojects का राजस्व जून तिमाही में नौ दशमलव एक चार परसेंट गिरकर चार सौ पैंतीस दशमलव दो करोड़ रुपए हो गया, जो पिछले वित्त वर्ष की इसी तिमाही में चार सौ उनासी करोड़ रुपए था। पिछले वित्त वर्ष की पहली तिमाही में मुनाफा अट्ठाईस दशमलव पाँच करोड़ रुपए के मुकाबले तैंतीस परसेंट गिरकर उन्नीस दशमलव एक करोड़ रुपए हो गया। पिछले वित्त वर्ष की जून तिमाही में एबिटडा भी अट्ठानवे दशमलव नौ करोड़ रुपए के मुकाबले क्यू एक में गिरकर सत्तर दशमलव नौ करोड़ रुपए हो गया।